हमारा चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारे चैनल द्वारा उपयोग में लाई गई सभी प्रकार की सामग्री जैसे फोटो, वीडियो और किसी भी प्रकार का सॉफ्टवेयर या ऐप शैक्षिक उद्देश्य के लिए लाए गए हैं। ट्रेडिंग में बहुत जोखिम होता है। आपके किसी भी प्रकार के प्रॉफिट और लॉस के लिए आप स्वयं जिम्मेदार होंगे। अगर आपकी उम्र अठारह से कम है तो कृपया आप किसी भी प्रकार के निवेश से दूर रहें। हम इस चैनल के माध्यम से केवल और केवल अपना ज्ञान आपके साथ साझा कर रहे हैं। अगर आप भी निवेश करने की सोच रहे हो तो अपनी सोच स्वयं करें। मैं इस चैनल के माध्यम से अपनी जानकारी आपके साथ साझा कर रहा हूँ। बहुत सारे लोग अपने पैसे को ट्रेडिंग में बर्बाद कर चुके हैं। किसी भी प्रकार के प्रॉफिट और लॉस के लिए सिर्फ और सिर्फ आप जिम्मेदार होंगे। हमारा चैनल किसी भी प्रकार से आपको किसी भी ऐप या सॉफ्टवेयर को निवेश करने की सलाह नहीं देता है। आपको कहाँ निवेश करना है और कहाँ नहीं करना, ये पूरी जिम्मेदारी आपकी है।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। स्वागत है आप सभी का मेरे एक और नए यूट्यूब वीडियो में। अभी मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये जो कैंडल बन रही है डाउन डायरेक्शन में बन रही है और ट्रेंड क्या चल रहा है दोस्तों, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, एक बहुत बड़ा अप ट्रेंड है, लेकिन कुछ टाइम से मार्केट डाउन आ रही है, ठीक है। तो किसको माने हम, इसको डाउन ट्रेंड माने या अप ट्रेंड माने? ठीक है, तो इसको हम मानेंगे अप ट्रेंड, लेकिन एक बड़े पैमाने पर, बड़े टाइम फ्रेम पर ट्रेंड लाइन लगाओगे, हॉरिजॉन्टल लाइन लगाओगे, सभी यहाँ पर सपोर्ट की तरह काम करेंगे, अप ट्रेंड है। ओके, अब मेरा मानना यह है कि अगर हम यहाँ इस पॉइंट पर ट्रेड लगाते हैं, मानकर चलिए कैंडल नीचे आ रही है, हमने यहाँ पर ट्रेड किया, अब हमने किस डायरेक्शन में ट्रेड किया, हमने देखा ट्रेंड, ट्रेंड क्या चल रहा है डाउन, और हमने ट्रेड कर दिया डाउन डायरेक्शन में, जो कि हमारा ट्रेड लॉस हो जाता, ठीक है। तो कुछ मिस्टेक्स ऐसी होती है जिनके बेस पर आप चाहे तो बहुत अच्छा प्रॉफिट भी कर सकते हो, और अगर आप उनको नहीं सुधारते हो तो आपका लॉस ही होगा। ओके, मैं आपको क्या बता रहा हूँ कि ट्रेंड को ही हमेशा मैं फॉलो करता हूँ, और कभी-कभी ट्रेंड के अपोजिट साइड जो ट्रेड आती है, यानी कैंडल आती है, वो हमारा लॉस कराती है। अभी मैं आपको दिखाना चाहूंगा, ट्रेंड अप है, हम अप का ट्रेड लेते जा रहे हैं, लेते जा रहे हैं और लॉस होता जा रहा है, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर एक सपोर्ट आया, ये देखिए सपोर्ट दो बार मार्केट नहीं तीन बार यहाँ से ऊपर जा चुकी है, लेकिन इस टाइम यहाँ पर मार्केट नीचे कैंडल्स बना रही है। तो ऐसा क्या करें जो हम पहचान ले कि यहाँ से अब लेवल ब्रेक होगा और अब हमको यहाँ पर अपोजिट साइड ट्रेड नहीं करनी है, यानी ट्रेंड के खिलाफ। अभी देखिए कभी-कभी मार्केट को ट्रेंड बदलना होता है तो भी वो कैंडल्स अपोजिट साइड निकालती है। अभी मैं आपको दिखाना चाहूंगा यहाँ से कैंडल कितनी डीपली यहाँ पर रेड बन रही थी, उसके बाद हैमर कैंडल यहाँ पर बन चुकी है। अब चांस क्या होगा, चांस होगा नेक्स्ट कैंडल आप चली जाए। ओके, क्योंकि एरर कैंडल है, लॉस हमारा हो चुका है, हैमर कैंडल ने बनकर हमको यही बताया कि नेक्स्ट कैंडल आप आएगी। ओके, तो अब यहाँ पर अगर ट्रेंड को चेंज नहीं होना है, ट्रेंड अगर चेंज हो रहा है तो अलग बात है, अगर ट्रेंड को चेंज नहीं होना है तो यहाँ पर ये कैंडल ऊपर घूम जाएगी। ओके, और घूमना स्टार्ट कर चुकी है। हालांकि अगर ट्रेंड को चेंज होना है, यहाँ से डाउन ट्रेंड को फॉलो होना है, तो आप देखोगे कि यहाँ पर डीपली कैंडल रेड ही चली जाएगी। अभी आपके सामने एक पाँच सौ रुपये का ट्रेड लिया जो कि मेरा लॉस हो रहा है। लॉस नहीं है दोस्तों, ये ये मैं पूरे नॉलेज के साथ यहाँ पर ट्रेड कर रहा हूँ, और अगर अपोजिट साइड मेरा ट्रेड जाता है तो उसके पीछे रीजन होगा मार्केट अपना ट्रेंड चेंज करना चाहती है। ओके, हालांकि आप देखोगे तो यहाँ पर मेरे ट्रेड के ऊपर ही कैंडल ने क्लोज किया। वो क्यों किया? क्योंकि मैं यहाँ पर बहुत सोच समझ कर ट्रेड कर रहा हूँ। ओके, आप देख रहे होगे कि यहाँ पर लगातार दो कैंडल अपोजिट साइड आ चुकी है और अब चांस है कि यहाँ पर राइट कैंडल आ जाए।
ग्रीन कैंडल जिसको हम कहते हैं। जो आप यहाँ पर देख रहे थे कि कुछ टाइम पहले मेरा ट्रेड कितना बुरी तरह से लॉस हो रहा था, वो कितने अच्छे प्रॉफिट में बदल गया। और देखिए ग्रीन कैंडल बनी, हैमर कैंडल देखकर मैंने सब कुछ पहचाना, ठीक है। हैमर कैंडल क्या है उसके ऊपर मैंने क्लास वीडियो बना रखी है, आप जाकर देख सकते हो, इसको डीपली समझ सकते हो। सिर्फ मैंने देखा कि यहाँ पर जब मार्केट बार बार नीचे आई तो इस विक के कारण से मार्केट ऊपर जाई, यानी समझिए आप, हम आज सिर्फ विक को पढ़ना सीखेंगे। ये जो विक होती है बीच में, इसके बेस पर किस तरह से ट्रेड किया जाता है, ठीक है। कुछ विक्स ऐसी होती है जो हमको बता देती है कि नेक्स्ट कैंडल क्या बनेगी, और ये विक मुझे बता रही है कि ये कैंडल डाउन चली जाए, ओके, डाउन जा सकती है, विक बता रही है सिर्फ मुझे, ठीक है। और लॉस होता है तो कोई बड़ी बात नहीं दोस्तों, प्रॉफिट अच्छा खासा मेरा हो जाता है, एक दो ट्रेड लॉस हो जाए तो उससे कोई मतलब नहीं। अब इसको कैंडल है जो इसको ऊपर जा रही है, जो ये इसको ट्रेंड ले जा रहा है, ठीक है। अब मेरी प्रेडिक्शन सही है, अगर ये कैंडल लॉस कराती है, ग्रीन बनती है, मेरे ट्रेड को लॉस हो जाता है मेरे ट्रेड, तो वहाँ पर ट्रेंड मार्केट फॉलो कर ले। सिंपल सी बात है, लॉस और प्रॉफिट चलना तो है मार्केट बाइनरी ट्रेडिंग में, लॉस और प्रॉफिट चलता रहता है, लेकिन हमको क्या करना है, ओवरऑल प्रॉफिट में रहना है, ठीक है। अभी आप देख रहे हो कैंडल यहीं पर मेरे लेवल यानी जहाँ मैंने ट्रेड किया है उसी के ऊपर नीचे घूम रही है, लेकिन चांस यही होगा कि मेरा ट्रेड यहाँ पर लॉस हो जाएगा, क्योंकि मार्केट अब यहाँ से सपोर्ट ले चुकी है। और देखिए कितनी बड़ी यहाँ पर ग्रीन कैंडल बनी है, लेकिन मैं किसके बेस पर ट्रेड कर रहा हूँ आपके सामने, मैं कर रहा हूँ यहाँ पर सिर्फ विक को फॉलो। मैंने क्या देखा इस विक से, इस विक से मैंने देखा कि यहाँ पर क्या होगा, कैंडल अप जाएगी, ओके। इस विक से मैंने देखा कि यहाँ पर कैंडल डाउन जाएगी, ओके। अब भले ही ये कैंडल नहीं जा पाई, लेकिन नेक्स्ट कैंडल जा सकती है, ओके। तो हो सकता है नेक्स्ट कैंडल यहाँ पर डीपली रेड बन जाए, क्योंकि बार बार अब मार्केट अप डायरेक्शन में ट्रेंड को फॉलो कर रही थी, अब उसको ट्रेंड भी तो अपना चेंज करना है। तो सिर्फ सारा खेल किसका है दोस्तों, इन विक्स का। विक्स क्या है अब दोस्तों, इसको शैडो कहते हैं, इसको हम कुछ भी कह सकते हैं। आप इसको शैडो बोलिए, विक बोलिए या फिर स्टिक बोलिए, जो भी आप कहना चाहो यहाँ पर कह सकते हो। और अब आपको इसी के बेस पर ट्रेड किस तरह से लगाना है वो मैं आपको समझाऊंगा। सबसे पहले आपको क्या देखना है, मार्केट में विक्स ज़्यादा ज़्यादा यानी शैडो ज़्यादा ज़्यादा बन रही हो, और लगातार अगर तीन कैंडल्स की विक एक ही पॉइंट पर खत्म हो तो अपोजिट साइड कैंडल आने के चांस होंगे। समझिए मैं क्या कह रहा हूं आपसे। इन तीन कैंडल्स को देखिए, अगर जो ये फर्स्ट कैंडल है इसके बराबर से दो कैंडल और बनती है सेम कलर की, और दोनों की दोनों कैंडल्स क्लोज करें पहली कैंडल की विक के अंदर, क्लोज क्या करेगी दोस्तों, बॉडी। बॉडी इसमें डोजी भी बन सकती है। और जो मैं आपको समझा रहा हूँ ध्यान से समझेगा, अगर आप इस वीडियो को देखते हो तो आप बहुत अच्छे से मार्केट से पैसा कमाना सीख जाओगे। देखिए दोस्तों, तीन कैंडल्स का ये मेल होगा और विक्स के बेस पर ही ट्रेड होगा, क्योंकि विक को हम देखकर ही ट्रेड कर रहे हैं। देखिए फर्स्ट कैंडल के यानी रेड है तो नीचे के साइड हम लेवल लगा देंगे, नीचे जो विक होगी, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे कि दो कैंडल्स दो कैंडल्स किस डायरेक्शन बने, उस जो विक हमने जो लगाई है दोस्तों, यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइन लगाई है, उसके अंदर बन जाए। या आप देख रहे हो कि ये जो कैंडल है इसके अंदर दो कैंडल्स बन चुकी हैं। सिंपली आप क्या समझोगे कि अपोजिट साइड कैंडल आ जाएगी। इसका रीजन क्या है, तीन कैंडल्स मिलकर इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पाई, तो ये स्ट्रॉन्ग लेवल है। अपोजिट साइड कैंडल आने के चांस बहुत अच्छे होते हैं। सेम आपके सामने यही एग्जाम्पल यहाँ पर भी देखने के लिए मिलेगा आप, ठीक है। ये फर्स्ट कैंडल को देखिए, इसकी विक के अंदर दो कैंडल्स ग्रीन आ गई, यानी तीन कैंडल्स लगातार ग्रीन बन गई, लेकिन पहली कैंडल जो ग्रीन थी उसके विक को तीनों कैंडल मिलकर ब्रेक नहीं कर पाई। ओके, तो क्या समझोगे आप यहाँ पर कि यहाँ पर अब आपकी ट्रेड विन हो जाएगी। डाउन डायरेक्शन में आप ट्रेड करोगे, अप डायरेक्शन में यानी ऊपर के साइड ही आप हॉरिजॉन्टल लाइन लगाओगे अगर आपकी ग्रीन कैंडल है तो। सेम एग्जाम्पल यहाँ पर ये देखिए दोस्तों, क्या हुआ, फर्स्ट कैंडल रेड थी तो हमने नीचे के साइड हॉरिजॉन्टल लाइन लगाई, दो कैंडल्स मिलकर इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पाई। हमने क्या किया, यहाँ पर अप डायरेक्शन में ट्रेड किया। अब आप बोलोगे यहाँ पर तो रेड कैंडल आ गई, लेकिन उसके बाद देखिए कौन सी कैंडल बनी और डीपली बनी है। यहाँ पर बनी है ग्रीन कैंडल, और ये कैसे बनी, ये होता है हमारा मार्टेंगल। मार्टेंगल भी आपको लेना पड़ सकता है और आपका ट्रेड हमेशा विन होगा, ठीक है। अभी लाइव एग्जांपल यहाँ पर ऐसा कोई बना नहीं जिसके बेस पर मैं आपको ट्रेड लगा कर दिखाऊं, लेकिन मैं आपको क्या बता रहा था, ये देखिए दोस्तों, उसके बाद रेड कैंडल्स आ गई। ओके, तो यही मैं आपको बता रहा था कि हैमर कैंडल हो, कोई सी भी कैंडल हो, लेकिन विक को आप नजरअंदाज ना करिएगा कि आपको विक्स को ही देखकर ही ट्रेड करना है और इस तरह से करना है जिस तरह से मैंने आपको अभी अच्छे से समझाया है, ठीक है। अभी देखिए कहीं भी आप इस एग्जाम्पल को ट्राई करोगे तो आप अपने लाइव चार्ट पर भी कर सकते हो। इस पॉइंट पर भी देखिए, इस कैंडल को हम रेड कैंडल मानते हैं और इसके लोअर विक पर यहाँ पर एक लेवल लगाया, दो कैंडल्स नेक्स्ट बनी, उसके बाद भी ये लेवल ब्रेक नहीं हुआ, तो क्या समझोगे, अब डायरेक्शन हमको ट्रेड करना है। सिंपल सेटअप है दोस्तों, कुछ भी आपको ज़्यादा दिमाग सोच लगाने की जरूरत नहीं है, बस आपके पास बहुत सारे पेयर्स होते हैं, इस तरह से तुरंत आप ट्रेड कीजिए, आपका ट्रेड विन होगा। इसके बेस पर आप अपना लॉस भी कवर कर सकते हो। बस थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि ये बहुत कम इसके बेस पर ट्रेड मिलते हैं, लेकिन जब भी मिलेंगे आपके ट्रेड विन होंगे। सेम एग्जाम्पल देखिए, तीन कैंडल्स के जो नीचे वाली विकेट लगेगी क्योंकि रेड कैंडल नीचे हम हॉरिजॉन्टल लाइन लगाएंगे, तीन candles close, next candle green. Okay, अभी कुछ टाइम पहले हुआ ये लेवल। ओके, आप जहां भी देखोगे उसके बेस पर आपको ट्रेड देखने के लिए मिलेगा, आपका ट्रेड विन होगा, ठीक है। तो इस पॉइंट को भी देखिए, फिर से ग्रीन कैंडल। ओके, कभी कभी मैं कह नहीं सकता आपका ट्रेड लॉस हो, लेकिन देखिए फिर से यहाँ पर तीन रेड कैंडल्स, एक फर्स्ट कैंडल की विक के अंदर दो कैंडल और close red, next candle green. जहां भी आप देखोगे इसके बेस पर ट्रेड विन होंगे। कभी कभी आपके ट्रेड लॉस होंगे जिस पर आप मार्टिंगल यूज कर कर अपने ट्रेड को विन कर सकते हो। और आपको क्या करना है दोस्तों, सिंपल इसके बेस पर आपको ट्राई कर कर देखना है, अपने माइंड में इसको बैठा लेना है, जहां जब भी आप ट्रेड करने बैठे हो आपके सामने बने आप पैसा कमा सकते हो। बहुत सारे चार्ट है, कहीं ना कहीं तो ये पैटर्न बन रहा ही होगा और मैं वही ट्राई कर रहा हूँ, यहाँ पर कहीं मिल जाए। देखिए दोस्तों यहाँ पर मिला था ये ट्रेड और यहाँ पर इस पॉइंट पर लेवल लगा होता है इस ग्रीन कैंडल की अपर विक पर दो कैंडल्स के अंदर क्लोज हुई और हमारा ट्रेड विन हो गया। तो नेक्स्ट हम डाउन के लिए ट्रेड करते तो हमारा लॉस होता, मार्टिंगल हमारा काफी अच्छे से विन होता। आपकी ट्रेड इसी तरह से विन होगी दोस्तों इसके बेस पर। आशा करता हूँ आपको ये पैटर्न बहुत अच्छे से समझ आया होगा। इसीलिए आपसे यही कहना चाहूँगा, आपसे यही रिक्वेस्ट है मेरी, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरह का कंटेंट आपको इस चैनल पर मिलने वाला है। बाकी अगर आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। अगर मार्केट को एनालाइज करने का आपके पास टाइम नहीं है तो आप मेरे वीआईपी सेशन भी अटेंड कर सकते हो, बिल्कुल फ्री है। आप देख सकते हो रिजल्ट भी आपके सामने आ रहा है। मॉर्निंग सेशन का रिजल्ट है, काफी अच्छे सभी प्रॉफिट कर रहे हैं जिन भाइयों ने इसको ज्वाइन कर रखा है। आप इसको ज्वाइन कीजिए, प्रॉफिट कीजिए। ज्वाइन करने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी टेलीग्राम आईडी मिल जाएगी, उस पर क्लिक कीजिए, मुझसे पर्सनली कांटेक्ट कीजिए, फ्री में इसको आप ज्वाइन कर सकते हो। बाकी दोस्तों इस वीडियो में आप सभी के लिए इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.
Rage on that beat, going crazy.